हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं बहुत ही अच्छे होंगे। तो आइए आज हम आपका स्वागत करते हैं लेक्चर नंबर थ्री में, जिसमें आज हम डिस्प्ले हो रही टॉपिक को कवर करने वाले हैं। इसमें सबसे पहला टॉपिक जो है आपके लिए है मॉडिफाई कमांड, जिसमें आज हम कवर करेंगे Offset, Copy, Move और Mirror. इसके बाद जो सेकेंड नंबर के लिए टॉपिक होने वाली है यह है ड्रॉ कमांड, जिसमें हम पढ़ेंगे आज Rectangle और आर्क। तो आइए हम लेकर चलते हैं आपको सॉफ्टवेयर पे। सॉफ्टवेयर हमने ओपन कर लिया है, यहाँ पे ट्राई पे क्लिक करेंगे, ये सॉफ्टवेयर ओपन हो रहा है जो कि यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो गई। अब हम यहाँ से स्टार्ट ड्राइंग करेंगे। स्टार्ट ड्राइंग करते ही हम यहाँ पे इसका ग्राफिकल यूजर इंटरफेस पे आ जाएंगे, जहाँ पे आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे Offset क्या होता है, फिर उसके बाद पढ़ेंगे Copy क्या होता है, उसके बाद Move और Mirror, इसके बाद ड्रॉ कमांड पढ़ेंगे। तो आइए हम यहाँ पे लेके चलते हैं डिस्प्ले पे। इसके बाद यहाँ पे आ गए Offset. अब हम देखेंगे Offset होता क्या है। Offset का मतलब होता है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट बना हुआ है उसके पैरेलल और भी बहुत सारे ऑब्जेक्ट आपको बनाने हैं, तो उसके लिए हम Offset कमांड का यूज करके बहुत ही आसान तरीके से यहाँ पे हम बहुत सारे ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लिए, एल इंटर किए, फर्स्ट पॉइंट क्लिक किए, सेकेंड पॉइंट क्लिक किए, इसके बाद एंटर कर लिए। अब हम सोच रहे हैं इसके parallel horizontal ten ten M M के डिस्टेंस पे बहुत सारे हमें लाइन की जरूरत है, तो उसे हम कैसे ड्रॉ करेंगे। अब हम ड्रॉ करने लगेंगे, एल इंटर किए, अब इसे मेजरमेंट करेंगे तो यहाँ पे टेन एम एम हो सकता है, कहीं पे नाइन एम एम हो जाएगा, कहीं पे आठ एम एम हो जाएगा, मतलब इसके डिस्टेंस पे फर्क आएगा। तो हम इस जगह पे Offset कमांड का यूज करके बहुत ही आसान तरीके से बहुत सारे ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे Offset का जो शॉर्टकट की होता है वो होता है ओ इंटर, या तो ये होता है मॉडिफाई का कमांड। तो मॉडिफाई कमांड के लिए हमें मॉडिफाई मेन्यू बार में जाना पड़ेगा। मेन्यू बार के मॉडिफाई टूल बार में आ गए। टूल बार में क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें दिखेगा Offset. Offset पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे Offset का डिस्टेंस पूछ रहा है, स्पेसिफाई Offset डिस्टेंस। तो Offset डिस्टेंस अब हमें चाहिए इसके पैरेलल दस दस एम एम के डिस्टेंस पे पांच लाइन। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, टेन इंटर करेंगे। टेन इंटर, ये हो गया Offset डिस्टेंस। अब हम ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यदि हम इसे नीचे क्लिक कर रहे हैं, थोड़ा सा जूम कर दे रहे हैं ताकि आपको सही से दिखाई दे, यदि हम इसके नीचे क्लिक करेंगे तो ये जो ऑब्जेक्ट का पैरेलल लाइन बनेगा टेन एम एम के डिस्टेंस पे वो नीचे की ओर बनेगा। यदि हम ऊपर क्लिक करते हैं तो ये ऑब्जेक्ट का जो लाइन बनेगा ये ऊपर की ओर बनेगा। थोड़ा सा और जूम कर लें तो और देखने में यहाँ पे आसानी होगा। जैसे जो हाईलाइट हो रही है यहाँ पे जो लाइन है ये है मेरा मेन ऑब्जेक्ट। इसके बाद जो सेकेंड जो नीचे की ओर यहाँ पे शो हो रहा होगा लाइन, ये है मेरा Offset ऑब्जेक्ट। अच्छा, इस, इस ऊपर की ओर रखना है ऊपर क्लिक कर सकते हैं, नीचे की ओर रखना है नीचे क्लिक कर लिए, ये हो गया Offset. और लाइन चाहिए इस पे क्लिक किए, फिर नीचे की ओर क्लिक किए, इस पे क्लिक किए, फिर नीचे की ओर क्लिक किए। इस तरीके से हम ऑब्जेक्ट को Offset करते हुए चले जाएंगे। इसका डिस्टेंस, बीच वाले जो डिस्टेंस है ये फिक्स है, इसमें कोई भी एरर नहीं आएगी। इसलिए Offset कमांड का यूज करके हम इस तरीके से बहुत सारे ऑब्जेक्ट बना सकते हैं एक दूसरे के पैरेलल। अब हम लेकर आते हैं, जैसे सपोज करें यहाँ पे एक सर्किल ड्रॉ कर लिया, सी इंटर किए, स्पेसिफाई फर्स्ट पॉइंट क्लिक किए, इसके बाद इसका हम रेडियस इंटर कर लिए।
अब ये एक सर्किल ड्रा हो गया टेन रेडियस का। अब हम सोच रहे हैं पाँच पाँच रेडियस का, इसके बहुत सारे यहाँ पे दो तीन सर्किल हमें और ड्रा करना है जो कि इसके पैरेलल हो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे Offset कमांड का यूज कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, Offset का शॉर्टकट की अभी बताए थे कि ओ इंटर होता है। जैसे वो इंटर प्रेस करेंगे इसके बाद यहाँ पे पूछेगा Offset डिस्टेंस। Offset डिस्टेंस हम वही डिस्टेंस रखेंगे जो हमें इसके पहला डिस्टेंस चाहिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे फाइव इंटर कर लिए जो कि इसका Offset डिस्टेंस होने वाला है, सर्कल पे क्लिक करेंगे। अगर हम अंदर की ओर पिक करते हैं तो ये Offset अंदर की ओर फाइव एम एम पे होगा। यदि हम बाहर की ओर क्लिक करते हैं तो ये Offset बाहर की ओर फाइव एम एम पे होगा। क्लिक कर लिए, एक और ऑब्जेक्ट चाहिए, फिर से हम क्लिक करेंगे इस ऑब्जेक्ट पे, उसके बाद बाहर की ओर पिक कर लेंगे। सेम यही प्रोसेस रिपीट करते जाएंगे। हमें जितने ऑब्जेक्ट चाहिए इसके पैरेलल फाइव फाइव डिस्टेंस पे ये हम चेंज करते हुए चले जा रहे हैं। यदि हमें Offset डिस्टेंस चेंज करना है, जैसे यहाँ तक तो फाइव फाइव एम एम के डिस्टेंस पे है, अब हमें इसके बाद फिफ्टीन एम एम के डिस्टेंस पे चाहिए, तो फिर से हम क्या करेंगे, कमांड को एग्जिट करेंगे, उसके बाद फिर से हम Offset कमांड में जाएंगे, ओ इंटर, अब यहाँ पे Offset डिस्टेंस फिफ्टीन इंटर करेंगे, उसके बाद सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, फिर सेलेक्ट और साइड, किस साइड हमें ये Offset देना है। समझ में आ गया बच्चों? तो आइए हम नेक्स्ट जो इसके बाद की जो टॉपिक है ये है Copy, उसके बाद हम पढ़ेंगे Move। तो Copy क्या होता है, Copy का मतलब होता है कि एक ऑब्जेक्ट कहीं पे ये सपोज करो यहाँ पे बना हुआ है, अब यही ऑब्जेक्ट हमें यहाँ पे भी चाहिए, यहाँ पे भी चाहिए और नीचे भी चाहिए। इस चीज को हम Copy की सहायता से बहुत ही आसान तरीके से इसे हम Copy कर सकते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर। इसके लिए हम मॉडिफाई मेनू बार में आएंगे, मेनू बार के यहाँ पे मॉडिफाई टूल बार में आएंगे, टूल बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो हमें दिखेगा यहाँ पे है Copy. Copy पे क्लिक करने के बाद इसे हम क्या करेंगे, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद ये बोल रहा है स्पेसिफाई बेस पॉइंट। हम बेस पॉइंट को उसी पॉइंट को मानेंगे कि जिस पॉइंट की हमें आगे जरूरत हो। जैसे सपोज करें कि यहाँ पे एक लाइन ड्रा है, ये लाइन है, अब इसके जो फर्स्ट पॉइंट है हम सोच रहे हैं इस सर्किल का सेंटर पॉइंट इसके फर्स्ट पॉइंट पे आकर स्पेसिफाई हो जाए। उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे Copy कमांड यूज करेंगे। Copy कमांड जैसे कि अभी हम हमने आपको बताया कि मॉडिफाई टूल बार में जाएंगे तो यहाँ पे मिलेगा Copy, या तो इसका शॉर्टकट की जो होता है, दो शॉर्टकट की होते हैं, एक तो होता है सी ओ इंटर और दूसरा होता है सी पी इंटर। अब इसकी सहायता से भी Copy कमांड को एक्टिवेट कर सकते हैं। जैसे कि सी ओ इंटर किए, Copy कमांड एक्टिवेट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, क्योंकि यहाँ पे जो प्रोम्प्टो दिख रहा है कमांड बार में ये बोल रहा है सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। अब हम यहाँ पे प्रोम्प्टो पढ़ते हुए भी अपना काम कर सकते हैं, जो कि हमें बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है हमें अपना कमांड को यूज करने में। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ पे बोल इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ पे बोला स्पेसिफाई बेस पॉइंट। अभी अभी हम आपको बताए थे कि बेस पॉइंट को हमें उससे मानना है जिसकी हमें आगे नीड हो। सपोज करें इसका सेंटर पॉइंट हमें इसके पहले वाले पॉइंट पे फिक्स करना है, इसके लिए हम बेस पॉइंट जो बनाएंगे इसका सेंटर पॉइंट को ही क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे ये बेस पॉइंट क्लिक हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बोल रहा है स्पेसिफाई सेकेंड पॉइंट, अब इसे जहां भी हम सेकेंड पॉइंट क्लिक करेंगे ये ऑब्जेक्ट वहां तक Copy हो जाएगा। सपोज करें कि जैसे देख रहा है आपको कर्सर क्रॉस हेयर के साथ साथ ये ऑब्जेक्ट भी मूव हो रहा है। अब यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे ये Copy हो चुका है। अब इसके बाद सेकेंड हमें यहाँ पे भी चाहिए, यहाँ पे भी हम क्लिक करके इसे Copy कर सकते हैं। और भी कहीं हमें यहाँ पे लाना है, कहीं भी क्लिक करेंगे, जहाँ पे क्लिक करेंगे वहां पे ये Copy हो जाएगा। अब सपोज करें जैसे ये ऑब्जेक्ट है, अब हमें इसके कुछ फिक्स डिस्टेंस पे ही इसे Copy करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, या तो हम पहले से कोई लाइन ड्रॉ कर लेंगे जितने एम एम के डिस्टेंस पे हमें चाहिए, या तो हम क्या करेंगे यहाँ से इसको Copy करेंगे और उसके बाद डिस्टेंस की वैल्यू एंटर करेंगे। वो कैसे करेंगे अभी हम देखते हैं। यहाँ पे Copy का शॉर्टकट की होता है C O enter, select object enter, उसके बाद स्पेसिफाई बेस पॉइंट, इसके बाद सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट के बाद यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा स्पेसिफाई सेकेंड पॉइंट और first point as displacement. That means कि ये यहाँ पे जो फर्स्ट पॉइंट हम क्लिक किए थे इसके बाद सेकेंड पॉइंट की ओर डायरेक्शन देंगे जिधर हमें इसे Copy करना है, और इसके बाद यहाँ पे हम डिस्प्ले इसका डिस्प्लेसमेंट इंटर करेंगे, मतलब डिस्टेंस की वैल्यू इंटर करेंगे। जैसे यहाँ पे हम कर लिए वन फिफ्टी इंटर। अब ये जो ऑब्जेक्ट यहाँ से यहाँ तक की Copy हुई है, ये पहले ऑब्जेक्ट है, ये सेकेंड ऑब्जेक्ट है जो कि Copy हुआ हुआ ऑब्जेक्ट है। यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है वन फिफ्टी है। तो इस तरीके से हम Copy कमांड का यूज करते हैं। अब हम यहाँ पे जो नेक्स्ट कमांड है आपका ये है मूव। मूव क्या होता है? मूव का मतलब होता है कि एक ऑब्जेक्ट को किसी स्थान से उठाए और उसे दूसरे स्थान पे प्लेस कर दिए। सपोज करें ये भी एक मॉडिफाई का कमांड है, ये मिलेगा कहाँ पे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अब हम यहाँ पे इसका कमांड एक्टिवेट करते हैं। कमांड एक्टिवेट करने के लिए हमें क्या करना है, इसका शॉर्टकट की यूज करेंगे, या तो फिर मेन्यू बार का मॉडिफाई टूल बार में आएंगे। टूल बार में आते ही यहाँ पे हमें मिलेगा मूव कमांड ऑप्शन, यहाँ पे Copy है, Copy के बाद यहाँ पे है मूव कमांड। मूव कमांड के लिए हम इंटर करेंगे या तो फिर इस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, सेम प्रोसेस वही है जो कि Copy में था। उसके बाद इंटर करना है आपको। इंटर करने के बाद सेम यहाँ पे भी बेस पॉइंट सेलेक्ट करना है। बेस पॉइंट फिर से हम उसी पॉइंट को मानेंगे जिसकी हमें आगे नीड हो। सपोज करें इसे बेस पॉइंट बना लिए, अब इसे हमें जहाँ पे रखना है वहां पे क्लिक कर लेंगे, या फिर डायरेक्शन देखकर हम डायरेक्ट इंटर यहाँ पे डिस्टेंस इंटर भी कर सकते हैं। जैसे दो सौ दो सौ किए फिर इंटर। अब ये ऑब्जेक्ट इस पहले वाले स्थान से दो सौ के डिस्टेंस पे ये मूव हो चुका है। इस तरीके से हम मूव कमांड का भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो अगला मेरा कमांड होने वाला है ये है Mirror कमांड। Mirror कमांड का मतलब ये होता है कि एक दूसरे के मिरर, जैसे आप सुबह या शाम जब भी अपने आप मिरर में देखते हो, शीशा तो सबने देखा होगा, तो शीशा पे जो देखते हो वही चीज वहां पे शो होता है जो कि उसके सामने खड़े होते हैं। जैसे सपोज करो आप सामने खड़े हो तो आपका ही मिरर उस शीशे में दिखाई देता है। अगर आप पेन रखो अपने सामने और शीशे में देखो तो पेन जैसा है एज it is शीशे में भी दिखाई देता है। तो मिरर का काम ये होता है कि एक दर्पण की तरह ही वर्क करता है। जैसे सपोज करें यहाँ पे हमने एक एरो बना लिया, सपोज किया हम कि यहाँ पे एल इंटर किया, एल इंटर करने के बाद एक एरो यहाँ पे बना लिए इस तरीके से।
हो गया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक हम यहाँ पे मिरर बनाते हैं। सपोज करिए जो मेरा लाइन है ये मेरा मिरर है। ऑर्थो मोड को ऑन कर ले रहे हैं, जिसकी सहायता से कि हम लाइन को सीधा सीधा बिल्कुल बना सकते हैं। ये मेरा लाइन है, मतलब ये मेरा मिरर हो गया, ये मेरा ऑब्जेक्ट हो गया। अब हम इसको मिरर में देख रहे हैं, इसका कैसा परछाई बनेगा वो चीज हम मिरर की सहायता से यहाँ पे बना सकते हैं। जैसे अब हम इसका मिरर करेंगे तो मिरर के लिए भी सेम प्रोसेस है। आपको क्या करना है, एम आई इंटर या तो फिर मॉडिफाई टूल बार में जाना है, यहाँ पे मिरर कमांड को सेलेक्ट कर लेना है। मिरर कमांड को सेलेक्ट करते ही आपको ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने का यहाँ पे प्रॉम्प्ट आ रहा है कि select object, select object that means कि ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एंटर कर लेना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे बोल रहा है specify first point of the mirror line. अभी जो मेरा मिरर है इसका हमें पहला पॉइंट क्लिक करना है। ये पहला पॉइंट हम कैसे भी क्लिक कर सकते हैं, कहीं भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम पहला पॉइंट क्लिक किए, इसके बाद आ रहा है स्पेसिफाई सेकेंड पॉइंट। यदि हम सेकेंड पॉइंट यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसके जस्ट पर इसके जस्ट पर इसके जस्ट पैरेलल ये ऑब्जेक्ट मिरर हो जाएगा। यदि ये जो सेकेंड पॉइंट हम क्लिक करने वाले हैं, यदि हम किसी एंगल पे करते हैं, जैसे सपोज करें ये मेरा ऑर्थो मोड को हम ऑफ कर दिए, अब हम इसे किसी एंगल पे ऐसे क्लिक कर रहे हैं तो ये जो इसका जो ये जो मिरर होने वाला है ऑब्जेक्ट, ये इतना ही एंगल पे इस साइड दूसरे साइड मिरर होगा। तो हम दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्लिक कर लिए ताकि एक दूसरे के पैरेलल ये मिरर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद अब यहाँ पे जो प्रॉम्प्ट शो हो रहा है इरेज सोर्स ऑब्जेक्ट, ये बोल रहा है कि यदि जो ये सोर्स ऑब्जेक्ट है इसको क्या आप इरेज करना चाहते हैं। यदि इरेज करना चाहते हैं तो आप एस पे क्लिक करेंगे या तो फिर इंटर करेंगे या फिर नो पे क्लिक करेंगे, तो ये ऑब्जेक्ट इरेज नहीं होगा। इंटर करने के बाद ऑब्जेक्ट इरेज इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट नो पे सेलेक्ट होता है अपने आप। जैसे अभी हम इंटर कर लिए बिना एस और वाई को क्लिक किए इंटर, तो ये ऑब्जेक्ट मेरा इरेज नहीं हुआ। अब मिरर कमांड ये हो चुका। अब जैसे सपोज करो आप यहाँ पे ये मेरा Rectangle बना हुआ है, ये कमांड हम आगे पढ़ेंगे Rectangle कमांड क्या होता है तो उस टाइम आप समझ जाएंगे ये। फिलहाल इसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, कुछ कुछ भी बना लिए। सपोज करो कि यहाँ पे एक हम सर्किल भी बना लिए ये। अब हम सोच रहे हैं ये जो ऑब्जेक्ट यहाँ पे है इससे जितना डिस्टेंस पे इधर है उतना ही डिस्टेंस पे इधर भी बन जाए। मतलब पहला पॉइंट मिरर लाइन का और दूसरा पॉइंट जो हम सेलेक्ट करते हैं वो ऑब्जेक्ट से जितना डिस्टेंस पे जिस एंगल पे होता है ऑब्जेक्ट दूसरे साइड मिरर भी उतना ही डिस्टेंस पे उतना ही एंगल पे होता है। सपोज करें एम आई एंटर कर लिया, उसके बाद सेलेक्ट ऑब्जेक्ट इंटर, इसके बाद फर्स्ट पॉइंट हम यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे क्लिक किए, इसके बाद सेकेंड पॉइंट हम इस वाले पॉइंट पे क्लिक करेंगे या फिर इस वाले पॉइंट पे क्लिक करेंगे। ये जो येलो कलर की जो रेफरेंस लाइन ड्रॉ हो रहा है ये होता है मिरर लाइन। अब ये मिरर लाइन इस ऑब्जेक्ट से, सोर्स ऑब्जेक्ट से जितना एंगल पे जितना डिस्टेंस पे होगा, सेकेंड ऑब्जेक्ट जो मिरर होने वाला ऑब्जेक्ट यहाँ पे बन रहा था वो भी उतना ही डिस्टेंस और उतना ही एंगल पे बनेगा। इसके बाद अगर हम यहाँ पे एस प्लेस एस प्रेस करते हैं या फिर इसके लिए शॉर्टकट की होता है वाई इंटर, यदि हम वाई इंटर कर लेते हैं तो ये जो मेरा सोर्स ऑब्जेक्ट है ये इरेज हो जाएगा, जो सेकेंड मिरर ऑब्जेक्ट है वही सिर्फ बचेगा।
तो इस तरीके से हम Mirror कमांड का यूज कर सकते हैं। अब सेकेंड पे हम यहाँ पे आते हैं, जो मेरा सेकेंड नंबर के टॉपिक है ये है ड्रॉ कमांड। ड्रॉ कमांड में हम पढ़ेंगे यहाँ पे Rectangle, उसके बाद हम पढ़ेंगे आर्क। अब Rectangle क्या होता है, तो Rectangle के लिए हमें कहाँ पे जाना है, ड्रॉ टूल बार में। क्यों? क्योंकि ये ड्रॉ कमांड का ड्रॉ टूल बार का कमांड है। अब इसके लिए Rectangle हम चाहते हैं तो ड्रॉ सेक्शन से भी पिक कर सकते हैं, जो कि Mirror यहाँ पे था आपका मॉडिफाई सेक्शन में, यहाँ पे इस तरीके से यहाँ से भी हम पिक कर सकते हैं, या फिर मॉडिफाई टैब से भी पिक कर सकते हैं, या फिर एम आई एंटर करके भी इसका यूज कर सकते हैं। तो जो Rectangle कमांड है, Rectangle कमांड के लिए हमें आना है ड्रॉ टूल बार में। यहाँ पे आपको शो होगा Rectangle. अब Rectangle जैसे ही कमांड को हम एक्टिवेट कर लेते हैं या फिर आर ई सी एंटर करके एक्टिवेट कर लेंगे, इसका शॉर्टकट की होता है, या तो फिर यहाँ पे ड्रॉ सेक्शन में रिबन का जो ड्रॉ सेक्शन है इसमें हम देखेंगे यहाँ पे, तो ये Rectangle कमांड है। यहाँ पे जैसे हम Rectangle कमांड एक्टिवेट कर लेते हैं, हमें क्या करना है, पहला पॉइंट क्लिक करना है। इसके बाद इस तरीके से हम मैनुअली कहीं भी अगर क्लिक करके यहाँ पे इस तरीके से सेकेंड पॉइंट इसका डायगोनल सेट कर सकते हैं। जहां भी क्लिक करेंगे सेकेंड पॉइंट, ये Rectangle ड्रॉ हो जाएगा। ये तो फर्स्ट मेथड हो गया मैनुअली बनाने का। सपोज करिए इसका यूज हम कहाँ पे करेंगे, जैसे यहाँ पे कोई लाइन दिया है ऐसे इस तरीके से कुछ भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना हुआ है, सेकेंड ऑब्जेक्ट यहाँ पे बना हुआ है। अब हमें ये दो पॉइंट हमें मालूम है। अब इन दोनों पॉइंट को टच करते हुए, मतलब इन दोनों पॉइंट को रेफरेंस मानते हुए एक हमें Rectangle ड्रॉ करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, Rectangle कमांड को एक्टिवेट कर लेंगे। अब इसके बाद पहला पॉइंट यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसका डायगोनल हम यहाँ पे सेट करेंगे, इस तरीके से Rectangle कमांड ड्रॉ हो जाएगा। ये तो हो गया मैनुअली। अब हम इसे डिस्टेंस कुछ फिक्स डिस्टेंस देकर कैसे बनाएंगे, हमें क्या करना है, R E C enter. R E C enter करने के बाद हमें इस पे कहीं भी क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब हम इसके लिए क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे डायमेंशन शो हो रहा है। यदि आप राइट क्लिक नहीं करते हैं, भूल जाते हैं, यहाँ पे जो ये जो कमांड बार है, कमांड बार में भी यहाँ पे शो हो रहा है डायमेंशन। डायमेंशन पे क्लिक करते ही इसके बाद इस पे डायमेंशन पूछेगा कि आप कितने बाई कितने का Rectangle बनाना चाहते हैं। सपोज करें कि इसका जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस रखने वाले हैं हम हंड्रेड रखेंगे और वर्टिकल डिस्टेंस फिफ्टी रखेंगे। उसके लिए हमें क्या करना है, हॉरिजॉन्टल वैल्यू यहाँ पे इंटर करेंगे। जैसे ये बोल रहा है स्पेसिफाई लेंथ फॉर Rectangle. अब इसका लेंथ कैसे होगा, लेंथ तो हॉरिजॉन्टल ही होने वाला है, तो इसलिए यहाँ पे स्पेसिफाई लेंथ की वैल्यू इंटर करेंगे। हम हंड्रेड इंटर कर लिए। अब इसके बाद यहाँ पे विड्थ पूछ रहा है कि जो Rectangle का विड्थ होने वाला है वो कितना होने वाला है, तो विड्थ को हम रख लिए फिफ्टी इंटर। अभी जो Rectangle ड्रा हुआ है ये हुआ है हंड्रेड बाई फिफ्टी का, लेकिन ये देख रहे होगे आप कि अभी ये चारों कोऑर्डिनेट में मूव कर रहा है। अब ये मूव का जो इसका रेफरेंस पॉइंट है ये इस वाले पॉइंट से मूव कर रहा है। इस वाले पॉइंट से ही क्यों मूव कर रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे ही बेस पॉइंट इसका क्लिक किया हुआ था। अब ये चारों कोऑर्डिनेट में मूव कर रहा है, इसे जहां भी हमें सुटेबल लगे वहां पे हम क्लिक कर लेंगे, उस वाले कोऑर्डिनेट में ये फिक्स हो जाएगा। Rectangle ये तो हम बना लिए। Rectangle में और भी बहुत सारे टॉपिक होते हैं, यदि अगर आप उसे डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करें, ताकि हम इस पे एक अलग से लेक्चर बनाएं, क्योंकि अगर इसमें अगर इसे हम कवर करते हैं तो ये लेक्चर बहुत ज्यादा लेंथी होने वाला है।
तो अब हम आ जाते हैं, Rectangle तो सीख लिए दो मेथड से, एक मैनुअली कैसे बनाते हैं, दूसरा डायमेंशन के साथ कैसे बनाते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम लेकर आते हैं आपको नेक्स्ट टॉपिक जो है ये है आर्क। आर्क कमांड हम कैसे यूज करेंगे वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम आपके आपको लेकर आ गए सॉफ्टवेयर पे। इसके बाद अब आर्क कमांड के लिए हमें कहाँ जाना है, ड्रॉ सेक्शन में। ड्रॉ सेक्शन में आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा आर्क। इसके बाद या तो हम इसे मेनू बार से भी पिक कर सकते हैं। मेनू बार में ड्रॉ ड्रॉ टूल बार में जाएंगे। ड्रॉ टूल बार में जाने के बाद यहाँ पे शो हो रहा है आर्क। अब जैसे ही हम आर्क पे अपना पॉइंटर लाते हैं, इसके साइड में इतने सारे ये टाइप्स के आर्क दिख रहे हैं। आर्क तो एक ही होता है, जिस तरीके से सर्किल से उसे बनाने के छह मेथड थे, छह तरीके से हम कैसे कैसे सर्किल को ड्रॉ कर सकते हैं, सेम उसी तरीके से आर्क आर्क ही होता है, लेकिन इसे बनाने के टोटल इलेवन टाइप्स होते हैं। हम इलेवन तरीके से आर्क को बना सकते हैं। वो कैसे बनाएंगे हम बारी बारी एक एक को देखते हैं। सबसे हम पहले आ गए यहाँ पे थ्री पॉइंट आर्क। अब इसे हम इसका शॉर्टकट की क्या होता है वो भी हम पहले नोट डाउन करते चलते हैं। इसका शॉर्टकट की होता है ए इंटर। यदि हम ए इंटर करते हैं तो आर्क कमांड एक्टिवेट हो जाता है और बाय डिफॉल्ट जो आर्क कमांड एक्टिवेट होता है वो थ्री पॉइंट आर्क एक्टिवेट होता है। इसके बाद या तो हम ड्रॉ सेक्शन यहाँ से भी यूज कर सकते हैं। रिबन का ड्रॉ सेक्शन यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो आर्क यहाँ पे दिख रहा है, आर्क यहाँ पे आइकन भी शो हो रहा है, इसके बाद यहाँ पे नाम भी शो हो रहा है। जैसे ये ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे ये ड्रॉप डाउन हो गया, एक यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ। इसमें टोटल इलेवन टाइप्स के मेथड है जिस तरीके से हम आर्क को बना सकते हैं। जैसे सपोज करें रेफरेंस के लिए हमने एक लाइन ड्रॉ कर लिया है, यहाँ पे लाइन ड्रॉ करेंगे हम और लाइन ड्रॉ जो हम करेंगे बिल्कुल नाइन्टी एंगल पे करेंगे ताकि इसमें कोई भी एंगल ना हो, ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से आर्क कमांड को एक्टिवेट कर लेंगे। आर्क कमांड को एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पे हम थ्री पॉइंट आर्क पढ़ रहे हैं। तो थ्री पॉइंट आर्क का मतलब ये है, यहाँ पे शो हो रहा होगा आपको आइकन में जैसा कि फर्स्ट पॉइंट, सेकेंड पॉइंट और थ्री पॉइंट। इसमें टोटल हमें तीन पॉइंट क्लिक करना होता है, उन तीनों पॉइंट को मिलाते हुए एक और आर्क ड्रॉ होगा। जैसे कि यहाँ पे आपको एक डायलॉग बॉक्स भी शो हो रहा होगा रेफरेंस के लिए, तो आप इस पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद पहला पॉइंट यहाँ पे क्लिक कर लो, सेकेंड पॉइंट इसका जितना भी आप राइज रखना चाहते हो, राइज तो आप सबको मालूम होगा कि आर्क का राइज क्या होता है, तो यहाँ पे हमने राइज को क्लिक कर लिया। इसके बाद यहाँ पे थर्ड पॉइंट क्लिक किए। अब जैसे ही पहला पॉइंट यहाँ पे क्लिक किए थे, दूसरा पॉइंट यहाँ पे क्लिक किए, तीसरा पॉइंट यहाँ पे, तो ये जो आर्क बना है फर्स्ट सेकेंड थर्ड को मिलाते हुए बन गया। सेम इसी तरीके से यहाँ पे नेक्स्ट जो आर्क का मेथड है ये है start centre end. Start centre end का मतलब ये है, यहाँ पे हम क्लिक किए, स्टार्ट पॉइंट हमको देना है, इसके बाद हमें सेंटर पॉइंट पिक करना है, उसके बाद हमें एंड पॉइंट पिक करना है। अब सेंटर पॉइंट हम सोच रहे हैं इसके मिड पॉइंट में पिक हो। अब अभी आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा कि यहाँ पे मिड पॉइंट कहीं भी शो नहीं हो रहा है, मतलब मिड पॉइंट यहाँ पे क्लिक नहीं कर पा रहे। अब मिड पॉइंट कैसे पहचानेंगे कि मिड पॉइंट क्लिक हो रहा है या नहीं, तो उसके लिए हमें सबसे पहले यहाँ पे आना है। ये जो आपको मॉडल कीज दिख रहा है, इस कीज को हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट स्नैप मोड। इसके बाद यहाँ पे एक आपको ड्रॉप डाउन बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो रहा है यहाँ पे।
इस पॉपअप में हम क्या करेंगे कि इसमें देखेंगे कि हमें मिड पॉइंट का ऑप्शन कहाँ पे आ रहा है। मिड पॉइंट ये आ रहा है, ये अनचेक है, मतलब कि इसे अगर हम चेक कर लेंगे तो यहाँ पे मेरा मिड पॉइंट भी शो होने लगेगा। अब मिड पॉइंट कैसे शो होगा वो हम देखेंगे अभी इसे ऑन करने के बाद। इस पे क्लिक किए, ये ऑन हो गया। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये चेक बॉक्स हो गया। चेक होने के बाद अब ये मिड पॉइंट मेरा यहाँ पे शो होगा। कैसे होगा, अब हम यहाँ पे एक्टिवेट करते हैं आर्क कमांड। आर्क कमांड में स्टार्ट सेंटर एंड वाले आर्क कमांड को एक्टिवेट करते हैं। इसके बाद स्टार्ट पॉइंट क्लिक करेंगे। अब हम मिड में लाएंगे। देखो ये जो यहाँ पे दिख रहा होगा ये कुछ डमरू टाइप से बन रहा होगा, यहाँ पे क्रॉस, उसके बाद ऊपर और नीचे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रा है। इसे हम बोलते हैं नियर बाई पॉइंट, मतलब इसके नियर में ये सेलेक्ट हो रहा है। मिड पॉइंट आएगा तो आपको यहाँ पे नियरेस्ट अभी शो हो रहा था, यहाँ पे दिख रहा था कि यहाँ पे नियरेस्ट का ऑप्शन भी आ रहा है, नियरेस्ट इस पे लिखा हुआ आ रहा है। अब जैसे मिड पॉइंट आएगा यहाँ पे मिड पॉइंट लिखा हुआ भी आएगा और यहाँ पे उसका आइकन भी चेंज हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे ट्रायंगल दिख गया, अब यहाँ पे लिख रहा है मिड पॉइंट, मतलब कि ये जो सेंटर पॉइंट होने वाला है इस लाइन के मिड पॉइंट पे क्लिक हो गया। इसके बाद अब हमें एंड पॉइंट सेलेक्ट करना है। एंड पॉइंट क्लिक करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे लास्ट में आएंगे, यहाँ पे हम जैसे एंड पॉइंट क्लिक करेंगे ये आर्क मेरा बन के तैयार हो गया। अब ये आर्क आपको जो दिख रही है नीचे की ओर है, क्यों नीचे की ओर है? यदि हम स्टार्ट पॉइंट लेफ्ट की ओर मानते हैं और राइट की ओर एंड पॉइंट देते हैं तो ये आर्क जो बनेगा नीचे की ओर बनेगा। यदि हमें ऊपर बनाना है तो हम स्टार्ट पॉइंट राइट की ओर क्लिक करेंगे और जो एंड पॉइंट है वो लेफ्ट की ओर क्लिक करेंगे। जैसे इस तरीके से हम करते हैं तो ये आर्क ऊपर बनेगा। अभी हम बनाकर दिखाते हैं। और इसका राइज कितना होने वाला है, तो जो स्टार्ट पॉइंट से मिड पॉइंट मतलब कि सेंटर पॉइंट जो इसका हम डिस्टेंस पिक किए थे वहां से वहां तक का जो डिस्टेंस होगा वही इस आर्क का राइज होने वाला है। ठीक है बच्चों, तो अब हम आते हैं सेकेंड मेथड से इसे बनाने के देखते हैं। यहाँ पे क्लिक किए, यहाँ पे आ गए स्टार्ट सेंटर एंड, मतलब अब हम इसे लेफ्ट में स्टार्ट पॉइंट, राइट में सॉरी राइट में स्टार्ट पॉइंट क्लिक किए। इसके बाद यहाँ पे सेंटर पॉइंट सेम रखे, उसके बाद एंड पॉइंट यहाँ पे क्लिक किए। अब जैसे ही ये पॉइंट हम इधर से शुरू करते हैं, इधर पे एंड करते हैं, ये जो आर्क बन रहा है ऊपर ऊपर बन रहा है। तो ये चीज आपको इसमें ध्यान रखना है कि यदि आप लेफ्ट में शुरू करते हो राइट पे एंड करते हो तो आर्क नीचे बनेगा, और यदि हम राइट में शुरू करते हैं लेफ्ट में एंड करते हैं तो ये आर्क ऊपर बनेगा। तो आइए हम लेकर चलते हैं आपको आर्क का नेक्स्ट जो इसका टाइप्स है उसमें। अब यहाँ पे आ रहा है सेंटर, यहाँ पे आ रहा है start centre angle. Start centre angle का मतलब ये है कि जो आर्क हम बना रहे हैं स्टार्ट सेंटर एंगल से कैसे बनाएंगे। स्टार्ट पॉइंट क्लिक करना है आपको, सिंपली आपको सेंटर पॉइंट क्लिक करना है। अब इसमें आपको एंगल की वैल्यू इंटर कर देना है। जैसे हम पैंतालीस इंटर किए, अब पैंतालीस इंटर किए, स्टार्ट पॉइंट हम इधर दिए थे इसलिए आर्क नीचे बना। यदि हम इधर क्लिक किए होते तो ये ऊपर बनता। अब ये पैंतालीस कहाँ से है, इसका जो सेंटर है, सेंटर से इस वाले पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रॉ करो और इसके बीच का आप जो एंगल मेजरमेंट करोगे ये है पैंतालीस एंगल। इस एंगल को आप बढ़ा सकते हो, जो कि अभी हम यहाँ से बनाते टाइम एंगल जो दिए थे वो पैंतालीस था, इसलिए पैंतालीस एंगल पे ये बना हुआ है।
इसको हम इरेज कर दिए। इरेज करना सबको आता होगा कि सेलेक्ट ऑब्जेक्ट ई इंटर करेंगे तो इरेज हो जाएगा, या तो आप पहले कमांड एक्टिवेट कर लो ई इंटर, या फिर यहाँ से आप सेलेक्ट कर लो, उसके बाद सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, उसके बाद एंटर। इस तरीके से हम इसे इरेज कर लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट इसमें आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है start centre length. Start centre length का मतलब ये है हम इस पे क्लिक करेंगे स्टार्ट पॉइंट, उसके बाद हमें देना है सेंटर पॉइंट। सेंटर पॉइंट देने के बाद इसका लेंथ का वैल्यू एंटर करना है। अब लेंथ का वैल्यू हम कितना दे सकते हैं ये भी सोचने वाली बात है। तो इसका मतलब ये है कि जो हम पहला पॉइंट क्लिक किए थे, उसके बाद जो सेंटर पॉइंट क्लिक किए थे, इसके दो गुने से ज्यादा लेंथ की वैल्यू नहीं इंटर करना है, उससे कम करोगे तो ही आर्क बनेगा। सपोज करो यहाँ से यहाँ तक मान लो हम यहाँ पे क्लिक कर लिए, या फिर डायरेक्ट भी हम यहाँ पे वैल्यू इंटर कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक किए, अब ये जो आर्क बना यहाँ से यहाँ तक जितना डिस्टेंस है वही डिस्टेंस स्टार्ट पॉइंट और एंड पॉइंट के बीच का भी डिस्टेंस है। ये होता है स्टार्ट, सेंटर और लेंथ। इसके बाद यहाँ पे जो लेकर आते हैं सेम ये जो मेथड थे इसी तरीके से इसको भी बनाना है। यहाँ पे बोला start point, end point, angle point. इसका मतलब ये है कि जैसे कि अभी हम यहाँ पे पढ़े थे स्टार्ट सेंटर एंड, उसी तरीके से यहाँ पे हम करेंगे स्टार्ट एंड एंगल, ये, ये वाला स्टार्ट सेंटर एंगल, यहाँ पे स्टार्ट एंड एंगल। इसमें हम पहले क्या क्लिक किए थे, स्टार्ट पॉइंट, उसके बाद सेंटर, उसके बाद एंगल का वैल्यू दिए थे। यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले स्टार्ट पॉइंट क्लिक करना है, उसके बाद हमें एंड पॉइंट सेलेक्ट करना है, उसके बाद हमें एंगल की वैल्यू एंटर करना है। इस तरीके से ये आर्क बन जाएंगे। तो ये जितने भी यहाँ पे टोटल हम आपको तीन टाइप्स को बता दिए, ये मेथड बता दिए चार टाइप। अब इसके बाद ये जो बाकी दिख रहे हैं आप लोग खुद से प्रैक्टिस करें। यदि आप लोगों को दिक्कत आती है तो आप कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट करना ना भूलें। तो आइए हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you. और आप अपना लेक्चर देखना ना भूलें, आप रेगुलर इस लेक्चर में बने रहें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सपोर्ट करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।